दोस्तों, स्क्रीन पर आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही होगी और ये स्क्रीन पे जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है ये Delhi Metro के अंदर की है। असल में तो ये एक वीडियो है, हम आपको वीडियो ही दिखाते हैं। ये एक वीडियो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इस वीडियो में देखिए कि दो लड़की है और Delhi Metro के अंदर की ये तस्वीर है। किस तरह से ये दोनों लड़कियां जो हैं वो होली मना रही है। ये होली मना रही है या क्या कर रही है इसके बारे में तो कहा नहीं जा सकता है। ये है देश की राजधानी के अंदर मेट्रो की तस्वीर। वो तो अच्छा हुआ कि इन लोगों ने होली खेलना शुरू किया है। पीछे जो लोग हैं वो देख रहे हैं, कुछ लोग देख रहे हैं। इधर, अ, ये जो लड़कियां हैं थोड़ा बहुत देखी, ज़्यादा इन लोगों के ऊपर गौर नहीं किया है। गाना बज रहा है, गाना को हमने म्यूट कर दिया है। और ये तस्वीरें आप देखिए कि क्या हालात है। ऐसा लग रहा हो कि पता नहीं ये क्या हो रहा है, ये होली खेला जा रहा है या क्या किया जा रहा है। अब इस वीडियो के वायरल होने के बाद सोशल मीडिया पे लोग तरह-तरह की टिप्पणी कर रहे हैं। बात तो ये है कि भैया क्या ये अलाउड है? अगर अलाउ नहीं है तो फिर ये हो कैसे रहा है? ज़रा तसव्वुर करके देखिए। ये मेट्रो के किनारे में किसी जगह पर, क्योंकि ये गाना लगभग 45 सेकेंड का के आसपास का वीडियो वायरल हुआ है, 45 सेकेंड का वीडियो वायरल हुआ है। तसव्वुर करके देखिए, क्योंकि 45 सेकेंड का वीडियो वायरल हुआ है, ये देख लीजिए किस तरह की, आ, बदतमीज़ी चल रही है। ऐसा च-, माना जा सकता है कि अगर आपको मुजरा देखना हो तो आप Delhi Metro चले जाइए, आपको में भी देखने को मिल जाए, क्योंकि ये उससे कम तो लग नहीं रहा है। ये किस तरह का आर्ट है हमें समझ से परे है। अगर आर्ट है तो भैया ये यहाँ क्यों हो रहा है? अब ये वीडियो वायरल हो रहा है, लोग ये कह रहे हैं कि अगर यहीं पर किसी किनारे में कोई व्यक्ति Namaz पढ़ लेता तो सोचिए क्या हो जाता। सोचिए अगर इस जगह पे कोई बंदा जो है किनारे में बैठ करके Namaz पढ़ लेता तो अभी तक क्या हो जाता, पूरे भारत में हंगामा मच गया होता। लेकिन ये पहली बार भी नहीं हुआ है, इससे पहले भी कई बार इस तरह के वीडियो सामने आए हैं। सड़क के किनारे अगर कोई Namaz पढ़ ले तो हो-, शोर हंगामा शुरू हो जाता है, लेकिन गाने के नाम पर अश्लीलता जिस तरह से फैलाई जा रही है इसे आप देखिए। सोचिए इस मेट्रो में कितने सारे लोग होते होंगे। कुछ कुछ बच्चे भी पहुंच जाते हैं, कुछ, आ, जो महिलाएं होती हैं वो अपने बच्चों को लेकर के, जो पुरुष होते हैं वो अपने बच्चों को लेकर के पहुंचते हैं। जब वो इन तस्वीरों को देखेंगी तो क्या, वो बच्चे जब देखेंगे तो क्या सोचेंगे? सोचिए, ये तरीका देखिए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, हम आपको कई सारी तस्वीरें दिखा सकते हैं। ये देखिए, ये Delhi Metro की कुछ तस्वीरें हैं। इसे देखने के बाद आप अंदाज़ा लगाइए कि ये Delhi Metro में क्या सब हो रहा है। ये भी Delhi Metro के अंदर की तस्वीर है। आपको और भी कुछ तस्वीर दिखा दें। ये भारतीय रेल की तस्वीर, भारतीय रेल की वीडियो है। इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आप सोचेंगे कि यार कोई इस तरह से कैसे नाच सकता है। उसके बाद आप ये तस्वीर देखिए, ये Delhi Metro के अंदर की तस्वीर है, जिसे आप देखिए कि किस तरह से रील्स बनाने का मुहिम चल रहा है। ये भी एक तस्वीर आप वहीं की देख रहे हैं। एक तस्वीर आप ये भी देखिए, ये भी Delhi Metro के अंदर के हालात हैं कि ट्रेन में अब क्या हो रहा है, भड़के लोग ट्रोल किया जा रहा है। कुछ ये Delhi Metro के बाद अब लोकल में भी गंदगी फैलाई जा रही है। ये सब कुछ जायज़ है। आप इस तस्वीरों को देखिए कि किस तरह से Delhi Metro के अंदर जो है ये सब कुछ हो रहा है। इतना सिडक्टिव डांस करने का क्या मतलब बनता है? लेकिन सवाल ये उठता है कि ये सब कुछ जायज़ है, लेकिन कोई बंदा अगर ट्रेन की सीट पे, अपनी सीट पे बैठ के Namaz पढ़ने लग जाता है तो नीचे सीट पे बैठे हुए लोग ज़ोर ज़ोर से हनुमान चालीसा पढ़ने लग जाते हैं। वो इसलिए नहीं क्योंकि उनको उनके हनुमान जी की याद आती है, बल्कि इसलिए क्योंकि कोई मुसलमान Namaz कैसे पढ़ सकता है। और वहीं दूसरी तरफ इस तरह से Delhi Metro के अंदर गंदगी फैलाई जा रही है। इसे देखिए और बार-बार देखिए ताकि आपको ये बात समझ में आ सके कि भारत में क्या जायज़ है और क्या जायज़ नहीं है। ऐसे लोगों के ऊपर, ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ क्या किया जा सकता है। आप तसव्वुर करके देखिए ना कि इस जगह पर अगर कोई किनारे में बैठ करके कोई व्यक्ति Namaz पढ़ लेता तो इस देश में कितना हंगामा हो जाता। लेकिन किस तरह से अश्लीलता पड़ोसी जा रही है, इसे आप देखिए कि किस तरह से दो लड़कियां जो हैं वो इस तरह की हरकत कर रही है जो किसी भी तरह से कबूल करने के लायक नहीं है। लेकिन शायद भारत के चंद लोग ऐसे हैं जो भारत का तसव्वुर इसी तरह से करना चाहते हैं, वो इसी तरह से देखना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि ऐसा ही हो, वो चाहते हैं कि इसी तरह चीज़ें देखने को मिले और सोशल मीडिया पे लोग ऐसा कह भी रहे हैं। आप तमाम लोग इस पूरे प्रकरण पर क्या कुछ सोचते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। दो मिनट के लिए अगर कोई बंदा सड़क किनारे Namaz पढ़ लेता है तो उस पर पुलिस प्रशासन लात जूते का इस्तेमाल करने लग जाती है। वहीं जिस Delhi Metro के अंदर ये सब कुछ प्रतिबंधित है, वहाँ पर ये तमाम चीज़ें हो रही है। ये पहली बार नहीं हुई है, इससे पहले कई बार हो चुका है। न सिर्फ Delhi Metro, इसके अलावा भारतीय रेल के अलग-अलग, आ, रेल में ये देखा गया, चाहे वो लोकल ट्रेन्स हो, चाहे वो, आ, अलग-अलग ट्रेन्स हो, उन तमाम ट्रेन से जो तस्वीरें सामने आई वो काफ़ी चौंकाने वाली रही, जिसमें नाच गाना और, आ, लोगों की इंटीमेसी तमाम चीज़ें देखने को मिली। अब सवाल ये उठता है कि इन पब्लिक प्लेसेस पर इस तरह की जो हरकतें हो रही है, इसके लिए आखिरकार कौन जिम्मेदार है और ऐसे लोगों के लिए क्या कहा जाए? या फिर सज़ा सिर्फ ये है कि कोई व्यक्ति Namaz पढ़ ले तो इससे दिक्कत हो जाती है। असल में Namaz पढ़ने से लोग डिस्टर्ब इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि वो, अ, जो जहाँ पे बैठते हैं, जहाँ पे खड़े हो जाते हैं, उससे उनको परेशानी होती है, बल्कि परेशानी ये होती है कि ये व्यक्ति Namaz कैसे पढ़ सकता है। हाँ, अगर नाचना है तो इस तरह से नाचिए, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सब आराम से बैठे हुए हैं, आराम से मज़े से बैठे हुए हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और इसी तरह तमाम लोगों को दिक्कतें नहीं होती है। ये सब कुछ करिए, Delhi Metro हो, अलग-अलग जगह पर कहाँ किसी को दिक्कत होती है। ये आप देख लीजिए कि किस तरह से डांस के नाम पर अश्लीलता परोसा जा रहा है। रेलवे के अंदर, मेट्रोस के अंदर जो तस्वीरें आई वो काफ़ी चौंकाने वाली रही है। इस तरह से ट्रेन में जो है, अ, ट्रेन में हरकतें की जा रही है और दुनिया तमाशबीन बन करके देख रही है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये Delhi Metro के अंदर की तस्वीरें हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। आप देख लीजिए कि इस तरह से, आ, तस्वीरें हैं जिसे देखने के बाद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सिर्फ डांस नहीं कर रही है, बल्कि अश्लीलता फैला रही है। ये इस वीडियो के बारे में मैंने इससे पहले भी एक बार वीडियो बनाया था कि किस तरह से एक सिडक्टिव डांस करने की कोशिश की गई, जिसे देखने के बाद कोई भी आदमी जो है वो ये सोचे कि ये हो क्या रहा है। लेकिन ये तमाम चीज़ें जायज़ है रेलवे के अंदर तमाम जगहों पर। बस जायज़ ये नहीं है कि आप कहीं किसी किनारे में बैठ करके, अपनी सीट पर बैठ करके Namaz पढ़ लें। आखिर ऐसा क्यों है, ये एक सवाल या निशान है। आप तमाम लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई पेशकश के साथ।